पताना साही रबया है वो दिखता है और निश्ची तुरुप से लोगतंत्र में इसकी इजाज़त नहीं है नहीं मांगना कई नहीं मांगना पड़ गयो निश्ची तुरुप से आपने जब अपसब्दों को प्रयोग किया तो खुद आत्म विवेक से माफी मांग लेनी चाह है आज भी उसी में जी रहें आज भी वो समझ रहें कि देश के हमी प्रधान मंत्री है मालिक है यहां तो जया था कि हम खाएंगे न खाने देंगे अपने होया पर आए तो निश्ची तुरुप से जो लोग मने इस बातों को संग्यान में लिया गल्तियां करना बंद कर दि लेकिन नमस्कार साथियो स्वागत है आपके आमारे देश प्रेम लिज में अभी हम मौजूद है बीजेपी कर्याले में और हमारे साथ मौजूद है बीजेपी के प्रदेश परवक्ता विनोत सर्माजी जिस तरीके से विपक्ष लगतार आप लोग पर बोल रही है आप ल रहा है संभिधान को ताक पर रखके काम कर रहा है और लोक तंत्र की हत्या करना चाहता है तो इसमें भाजपा क्या करेगी मानिये न्याले द्वारा उनके खिलाफ संग्यान में लाया जाता है उन पर कोई कारवाई होती है उनके पर सजा सुनाई जाती है तो इसमें भारती ज कि इस लोग तंत्र में किसी को भी गाली देने का अधिकार आपको नहीं है और निश्ची तुरुप से जाती सूचक एक तरह से उन्होंने जो अब सब्द का उप्योग किया चोर कहा पूरे मोधी जाती को पिछडी जाती को यह निश्ची तुरुप से बढ़ूत हिदुर भा है और दिखता है और निश्ची तुरुप से लोग तंत्र में इसकी इजाज़त नहीं है नहीं मांगना कहीं मांगा पड़ गयो निश्ची तुरुप से आपने जब सब्दों को अप्रयोग किया तो खुद आत्म विवेक से माफी मांग लेनी चाहिए थी कोट ने जब समझ रहे कि देश के हमी प्रधान मंत्री है मालिक है यहां तो जनता मालिक होती है कर दो देखिए नहीं बदला और राजसाही का अभी भी प्रभाव उन पर है वोट के सामने माफी मांगने में क्या छोटा हो जाते हो अगर गल्ती की थी गालियां दी थी किसी समाज को जात था वो एक सब्द कहने में क्या जाता कि गल्ती होगी आगे से इसी बात नहीं होगी या किसी नेता गिरा सिंग तो बोल देगा लालु जी का सराप लग गया राहुल गांधी जी को देखिए अब गिरा जी हम लोगे बड़े निता हैं मंत्री हैं कि इसका सराप लगा को तो दुनिया देख रहा है लेकिन सचाई है कि लालु जादो की भी उन्होंने जेल भेजवाया था इसी मुद्दे में बिल फाड़ ले थे जिसका रिजल्ट उन पर भी लागू हो गया यही राहुल गांधी ने बिल फाड़े थे और सदस्ता समाप्त करने की बात करवाई थी कि जो सजाएबार हैं और इनकी माफी नहीं होगी मनमोहन सिंग जब बिल ला रहे थे तो उन्होंने उस बिल को फाड़ा था जिस पर भी केस हुए थे तो निश्ची तुरुप से कहने कहीं से भावना आहत होई होगी लालु जादो जी आज उनकी मने करनी का फल भोगत रह है कि उनको उनका अलगा होगा उनके जो अंदर का दुख है उसे आहत हो करके उनको इस तरह की सजा होई होगी आखरी सवाल यह हैं कि विपक्ष हमेसा से यह क्यों आरोप लगाता है बीजेपी पर कि एडी और सीपी आई का बीजेपी जो है पूरा दूरुपयोग करती हम खाएंगे ना खाने देंगे अपने हो या पराए तो निश्चीत रुप से जो लोग मने इस बातों को संग्यान में लिया गलतियां करना बंद कर दिया प्रधान मंतरी की जो मनसा थी उसको असपर्ष्ट होने के बाद हमारे गठवंदन में भी अगर कुछ लोग गलत कर प्रष्टाचार करना बंद कर दिया प्रधान मंतरी के आगरा को माना और उनके संदेश को माना लेकिन जिनको भरष्टाचार की आदत लगी हुई थी उसकी परवाह नहीं की और हाथ और पैर दोनों से खाने लगे तो इसमें भाजपा क्या करती आप पुरे राज को फसा रही है किसने कहा था कि एक शो से ज्यादा पिलोट आप बनालीजिए ढिस, सिस्वधियों का कहा था कि एक सो क्ला रुपय पर घूपना चाहते हैं जनता नहीं स्विकार करेगी चूकि सचाहिच सामें है नैले हमारे उपर है और सीबी आई ऐज भाजपाने नहीं बनाया है, एक कॉंग्रेस सासन काल में ही बने हुए है, जो सरकार का अंग है, इक सवाख चुछन का नाम है कि CBI और ED पर सरकार का अंकुस लगा हुआ है, अगर अंकुस होता, तो लालु जादो अपनी सरकार में जेल कैसे गए, लालु जादो की सरकार प्रश्ण है उनको बताना है लेकिन सचाई है कि दरजनों दरजनों पर संपत्यों के मालिकों कैसे हो गए जादों के पास इतनी अकूत संपत्य कहां से आ गई इसका जवाब नहीं है तो निश्चीत रुप से कारवाई स्वतंत्र है एड़ी और सीबी आई भी स्वतंत्र है नेले भी सारी बातों को देख रहा है अगर आप गलती किये हैं ज्यादा धन अरजित किये हैं आमदानी से तो इसका तो जवाब देना पड़े हैं कोई आराम से कंबल लोड़कर सोय कोई कारवाई नहीं होगी धन्यवाद तो आप सुन रहे तो बिनोस सर्मा जी को इनका सिधा सिधा कहना है कि अगर आप सही होंगे तो बच जाएंगे सही लोगों गबलानी के जोरत नहीं है और जाता कि tbismi पर विपक्ष आरोप लगाता है यह बिलकुल निर्दार आरोप है विपक्ष जो आरोप लगाती है कि एडि और स्वियाई बीजली शर्मा जी पर उकता आपक्रत यह क्या प्रतति करेएघा कॉमर्स बाहाब जवाब कर लिए त आप देख रहे हैं देश प्रेम न्यूज